Welcome to my YouTube channel CHO Academy में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों। फाइनली यहाँ पे UP CHO community health officer की पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पोस्ट की फुल डिटेल है, फुल नोटिफिकेशन आ चुका है ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप लोग देख सकते हैं। कल से मैसेज कर रहे हैं परसों से कि सर इसका ऑफिशियल लेटर कब तक आएगा, क्योंकि उसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन वगैरह कुछ मेंशन नहीं था, ओनली पोस्ट थी कैटेगरी वाइज। तो यहाँ पे फुल डिटेल है, फुल नोटिफिकेशन आ चुका है। सबसे पहले CHO Academy चैनल के माध्यम से आप लोगों को ये सूचना दी जा रही है, अपडेट दी जा रही है। तो जितने भी हमारे भाई बंधु हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ऐसे ही जानकारी जानने के लिए, चाहे वो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की हो चाहे वो नर्सिंग ऑफिसर की हो, हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और दोस्तों आप लोगों से हम्बली रिक्वेस्ट है, आप लोगों की मेहनत से ही हम ये चैनल चल रहा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अब वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। आप लोगों को पता है यूपी एनएचएम की तरफ से कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की vacancy निकाली गई है पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी। सबसे ऊपर की हेडिंग में आप लोग देख पा रहे हैं activity go live online application form है। उनतीस एक दो हज़ार चौबीस से आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं दोपहर के बाद, और क्लोजिंग डेट है वो है सात दो दो हज़ार चौबीस, यानी आपके पास तकरीबन यहाँ पे नौ या दस दिन का समय रहेगा फॉर्म फिलअप करने के लिए। बहुत ही कम समय है, उस कम समय में आप लोगों को केयरफुली फॉर्म फिलअप करना है। किस प्रकार से करना है, यहाँ पे कैटेगरी वाइज vacancy डिवाइडेड की गई है, उस अनुसार आप लोगों को करना है। जिले वाइज भी vacancy बताई गई है, कौन से जिले में कितनी vacancy है। तो हम सारी जानकारी इस वीडियो में जानने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक करते जाना दोस्तों, जितने भी कैंडिडेट देख रहे हैं लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। कैटेगरी वाइज की हम बात करें तो जनरल की बाईस सौ तैंतीस है, बहुत बड़ी पोस्ट है दोस्तों। ई बी ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ अट्ठावन पोस्ट है, ओबीसी के लिए पंद्रह सौ आठ है, एससी के लिए ग्यारह सौ बहत्तर है, एसटी के लिए एक सौ ग्यारह, टोटल पचपन सौ बयासी पोस्ट हो गई। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो यहाँ पे वुमेन की ग्यारह सौ सोलह है, पीडब्ल्यूडी के लिए दो सौ तेईस है, एक्स सर्विसमैन के लिए दो सौ उन्यासी है और डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर के लिए एक सौ ग्यारह है। क्वालिफिकेशन की हम बात करें, आप लोगों को कौन-कौन इस vacancy को अप्लाई कर सकता है, सबसे बड़ा मुद्दा ये बना हुआ है क्योंकि जीएनएम वाले कैंडिडेट हैं वो काफ़ी परेशान हैं इस vacancy को देखकर। vacancy बड़ी है लेकिन परेशान उससे ज़्यादा है। क्यों है? क्योंकि इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है दोस्तों वो candidate who have successfully completed BSc nursing होना चाहिए, उसके पास में सीसीएचएन होना चाहिए, या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट होना चाहिए, साथ में सीसीएचएन कोर्स, क्योंकि उनके पास में रहता है ऑलरेडी। उसके बाद है दोस्तों जो university from academic year 2020 onward shall be eligible to apply. 2020 के वाले कैंडिडेट हैं वो कैंडिडेट इस vacancy के लिए एलिजिबल हैं क्योंकि पहले सीसीएचएन कोर्स नहीं होता था। उसके बाद है for clarification the academic year refer to integration of middle level health provider MLSP student who have undergone fourth year BSc nursing and second year post BSc nursing in the year 2019-20 on onwards and pass the course successfully, तो वो कैंडिडेट भी इस vacancy को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो कैंडिडेट अभी रिसेंटली फोर्थ ईयर बीएससी नर्सिंग का फोर्थ ईयर है या फिर पोस्ट बीएससी नर्सिंग का सेकेंड ईयर है, तो वो कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है। क्योंकि ऐसे भी बहुत सारे कैंडिडेट ने मैसेज किया है कि हम सर फोर्थ ईयर के स्टूडेंट हैं, अभी तक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं मिला है, तो वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सेकेंड यहाँ पे है दोस्तों, candidate must be registered in UP nursing. क्या लिखा हुआ है? मस्ट बी रजिस्टर्ड, आपके पास यूपी का होना ही होना चाहिए। क्या रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद है दोस्तों वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Then subject to the submission of registration certificate of UP nurses midwife council within 19 days of their provisional joining at the district if short listed, अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हो तो। उसके बाद है पॉइंट नंबर तीन में है दोस्तों, candidate who are not having registration in UP midwife council but other state nursing council registration will submit an affidavit और non judicial stamp paper of R S सौ रुपये का, both at the time of document verification and at the time of joining as CHO at concerned district health society DHS that he she must submit his her registration certificate of UP nurses midwife council within 19 days of joining in their concerned district. यानी कि दोस्तों आपके पास फिलहाल में यूपी का रजिस्ट्रेशन नहीं है क्योंकि vacancy बहुत ज़्यादा है, तो अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इस vacancy को फिलअप करना चाहेंगे, बेरोजगार बहुत भाई बहन है, वो सब भरना चाहेंगे, तो उनको क्या करना है, सौ रुपये का स्टाम्प पेपर बनवाना है और उसमें आपको रजिस्ट्रेशन स्लिप है वो कटवा लेनी है, वो आपको अटैच कर सकते हैं और फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद ज्वाइनिंग के नब्बे दिन से पहले पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बनवा कर सबमिट करना होगा अगर आप एग्जाम पास कर लेते हैं तो। Candidate who are not having registration in UP Nurses Midwife Council and are joining on the basis other state nursing council, their joining CHO shall be purely provisional after submission of registration certificate of UP Nurses Midwife Council in concerned DHS. Joining ये हो गया। उसके बाद है कि candidate who are working as a CHO in Uttar Pradesh are not eligible to apply. ये भी मैंने दो तीन कैंडिडेट का मैसेज आया मेरे पास कि सर हम ऑलरेडी लगे हुए हैं, क्या हम अप्लाई कर सकते हैं क्या? तो पहली बात तो ये कि उनको अप्लाई क्यों करना है, और दूसरी बात कि वो अप्लाई कर नहीं सकते। Honorarium and performance based incentive क्या रहने वाला है यूपी में दोस्तों? यहाँ पे चेंजमेंट नहीं है। बीस हज़ार पाँच सौ आपकी सैलरी है बेसिक सैलरी, और जो इंसेंटिव होता है पीबीआई वो आपका पंद्रह हज़ार है। ऐसे करके पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपकी सैलरी मिलने वाली है। श्योरिटी बॉन्ड है वो आपका ढाई लाख रुपए का रहता है। सौ रुपये का जो नॉन जुडिशल स्टाम्प पेपर होता है उस पर आप लोगों का टिकट लगता है, मस्ट बी सबमिटेड सॉरी बनता है एफिडेविट। और candidate at the time of joining आप लोगों को मिनिमम तीन साल के लिए वो आपको सबमिट करवाना होता है। अगर पहले छोड़ते हैं तो ढाई लाख रुपए का आपको बॉन्ड फिलअप करना है, देना होगा। एज लिमिट है वो इक्कीस से चालीस साल है।
रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद है रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं, ये हो गया, उसमें कुछ खास नहीं है दोस्तों। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस है, वो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नील। बड़ी खुशखबरी है आप लोगों के लिए, क्योंकि बेरोजगार के पास पैसा नहीं होता है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस है वो नील रखी गई है। कोविड एक्सपीरियंस वेटेज क्राइटेरिया भी यहाँ पे दोस्तों रखा गया है कि जिस कैंडिडेट ने who completed six month cumulative of active engagement, अगर आपने एक्टिव एंगेजमेंट के तहत आपने सिक्स मंथ काम किया है तो पाँच मार्क्स मिलेंगे, एक साल काम किया है तो दस मार्क मिलेंगे, और एक साल छः महीने काम किया है तो आपको पंद्रह मार्क्स यहाँ पे आपको कोविड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के मिलने वाले हैं। तो ये बोनस अंक मिलेगा, सिलेक्शन यहाँ पे श्योर हो जाएगा जिनके पास ये ऑलरेडी बना हुआ है वो श्योर है selected. For availing Covid experience certificate किस प्रकार से आप लोगों को बनाना है, कैसे बनाना है, साफ साफ यहाँ पे दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। अगर समझ में नहीं आए तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, आप लोगों को बिल्कुल रिप्लाई दिया जाएगा दोस्तों हर एक बात का। कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कर सकते हैं और लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों इस वीडियो को, ताकि सब तक जानकारी ये पहुंच सके। Instruction for filling online application form, किस प्रकार से आप फॉर्म को फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताया गया। थोड़ा सा बता देता हूँ कि online recruitment application is spread over different module section design to the computer information of the candidate related personal information डालनी है, contact detail, age, education qualification, district performance, यानी फॉर्म फिलअप करते वक्त ही आपको डालनी होगी। डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस कहाँ से आपको करनी है, अपलोड ऑफ रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आदि। Before closing each session applicant must have the information filled by clicking save button, यानी कि आपको ये भरना ही भरना है। क्या सबसे इंपॉर्टेंट बात है डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस, क्योंकि आ, कई कैंडिडेट बाद में बोलते हैं सर ये हमारे से भरवाया नहीं गया। तो साफ साफ यहाँ पे मेंशन किया गया है डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस आप लोगों को डालना है, किस प्रकार से डालना है वो फॉर्म में आप लोगों को बता देते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस किस प्रकार से होने वाली है वो यहाँ पे साफ साफ देखो रेशियो बताया गया है। Information regarding the date, time, venue regarding document verification will be communicated to candidate their registered email, mobile number. No request for change of DVP date will be entertain in this regarding. Candidate will invite for the document verification the ratio of एक अनुपात दस अगेंस्ट द टोटल vacancy. तो बहुत ज़्यादा कैंडिडेट को यहाँ पे दोस्तों बुलाया जाएगा, एक अनुपात दस यानी कि दस vacancy, एक vacancy पर दस कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया गया है। During the DVP candidate will have the procedure all the relevant original लेके जाना है, one set of self attested photocopy लेके जानी है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के दौरान, और दो फोटो रिसेंटली चाहिए। If candidate fail in processing relevant original documents at the time of DVP his her candidate shall be stand cancel. अब यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस प्रकार से रखा गया है दोस्तों वो देख सकते हैं। Selection shall be purely based on the merit and percentage of total marks obtain in high school का, intermediate along with theory का and practical of years of BSc nursing, post BSc nursing examination and Covid experience weightage. साफ साफ देखो लिखा हुआ है फिर से, पिचासी marks for obtain in the high school intermediate all year of integrated CCHN BSc nursing post basic BSc nursing and 15 marks for Covid experience. Weightage of marks for merit out of 85 से निकाला जाएगा, जिसमें से 10 टेंथ में 17 प्रतिशत, ट्वेल्थ में 17 प्रतिशत for aggregated of integrated CHHN BSc nursing post BSc nursing का इक्यावन प्रतिशत। सैंपल फॉर कैलकुलेशन ऑफ किस प्रकार से करना वो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद है criteria of weightage in merit list पे किस प्रकार है वो यहाँ पे आप लोग मैंने ऑलरेडी बता दिया है। उसके बाद है टाई ब्रेकिंग क्राइटेरिया किस प्रकार से है, सारी vacancy में मोस्टली मोस्टली सेम रहता है, इसके कोई बताने वाली खास बात नहीं है। List of document to be uploaded on while filling online form कौन कौन से हैं वो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, यहाँ थोड़ा सा विस्तार रूप में बताया गया है। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को रिप्लाई हर एक बात का दिया जाएगा। वैसे आप लोगों को पता है हम हर एक कैंडिडेट का रिप्लाई करते हैं। उसके बाद है दोस्तों डोमिसाइल सर्टिफिकेट यहाँ पे मांगा गया दोस्तों, पॉइंट नंबर सेकंड लास्ट आप देख सकते हैं, डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। PWD dependent of freedom fighter ex serviceman certificate, UP nurse midwife council registration certificate, other state nursing council registration certificate, ये आपके पास होना ज़रूरी है। कोविड का लगा रहे हैं तो वो सर्टिफिकेट आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद है डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस आप लोगों को भरना है, यहाँ पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है वो अब मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दी, कुछ खास नहीं है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इंग्लिश ओनली, जो पेपर आएगा वो किस में आएगा, इंग्लिश में। उसके बाद है दोस्तों ऑनलाइन सबमिशन एप्लीकेशन फॉर्म, ये मैंने आप लोगों को बता दिया है। और ये यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है vacancy की, जैसे आगरा में 68 पोस्ट है। सबसे ज़्यादा अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये बहराइच है, दो सौ उनतीस पोस्ट यहाँ पे है टोटल, सबसे ज़्यादा पोस्ट। ऐसे करके यहाँ पे अलग अलग vacancy निकाली गई है। कुशीनगर की दो सौ अड़सठ है टोटल vacancy, इस हिसाब से लिस्ट के हिसाब से आप लोग देख सकते हैं। और ये यहाँ पे कुछ लेटर्स दिए गए हैं जो कि आप लोगों को फिलअप करना है। ऑलरेडी वीडियो बहुत लेंथी हो चुका है। अनुभव प्रमाण पत्र है, किस प्रकार से आप लोगों को भरना है साफ साफ यहाँ पे दिया गया है, बनवाना है आप लोगों को अगर आप लगा रहे हैं कोविड का। उत्तर प्रदेश का जो पिछड़ी जाति के लिए जाति प्रमाण पत्र है वो यहाँ आपको मैंडेटरी है, लगाना है। तो I think इस vacancy के रिगार्डिंग दोस्तों सारी जानकारी हमने कवर कर ली है, कुछ रह गया तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी एक और शानदार अपडेट लेकर आते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।